Welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान एनसीईआरटी की जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण यूनिट है श्यामला हिल्स भोपाल में, वहाँ से वैकेंसी आई है, शानदार वैकेंसी आई है। टीचिंग के क्षेत्र में अगर आप करियर बनाना चाहते हैं आपके लिए एक शानदार अवसर है। तो देखिए, ये इंटरव्यू होगा, वॉक इन इंटरव्यू बनली का आपका कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा। सिर्फ टीचिंग के अलावे और भी वैकेंसीज है, सिर्फ टीचिंग ही नहीं है, और भी वैकेंसी है, नॉन टीचिंग के भी बहुत सारे पोस्ट हैं और काफ़ी शानदार संस्थान, समझिए एनसीईआरटी का आप अंग बनेंगे, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। और ये सेंट्रल का यूनिट है, आप कह सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट का आपको जॉब करने का मौका मिलेगा। तो देखिए, क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान भोपाल, भोपाल में शैक्षणिक एवं गैर शैक्षणिक टीचिंग एंड नॉन टीचिंग पदों पर संविदा आधारित है ना, परियोजना आधार पर भर्ती करने हेतु प्रत्येक पद के सामने उल्लिखित तिथि एवं समय अनुसार साक्षात्कार का आयोजन किया गया है। सिर्फ साक्षात्कार होगा, इंटरव्यू होगा, कोई एग्जाम नहीं होगा। शैक्षणिक पदों का कार्यकाल एक वर्ष का आपका होगा साथियों, और इसके बाद जिस प्रकार का होगा तो आपको एक्सटेंशन भी मिलेगा, लेकिन हाँ, आप नियमित का दावा नहीं कर सकते हैं। ये पहले ही लिख दिया है, लिखने का क्राइटेरिया है। तो देखिए कौन कौन से पोस्ट हैं यहाँ पे आप देखें, सीरियल नंबर है सबसे पहले, यहाँ सीरियल नंबर है, नेम ऑफ पोस्ट है, या नंबर ऑफ पोस्ट है, कितनी सीटें हैं। इसके बाद सब्जेक्ट डिसिप्लिन कौन सा विषय है चाहिए आपके लिए, डेट एंड इंटरव्यू, यहाँ पे डेट दिया गया है ना, और यहाँ पे डेट दिया गया है, यहाँ पे टाइमिंग दिया गया है। इसके अलावा आपको कितनी मानदेय या कितनी सैलरी मिलेगी, तो उसके लिए यहाँ पर देखिए कंसोलिडेट रूप में मिल जाएगी आपको, एकमुश्त मिल जाएगी, क्लास वाइज नहीं है। तो ये है साथ ही यहाँ पे आपकी सैलरी कितनी रहेगी। सबसे पहले हम लोग इन सब चीज़ों पर न जाते हुए ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा लोग इंतज़ार करते हैं PGT TGT, तो मैं PGT टीचर के बारे में बात करता हूँ। PGT के लिए वैकेंसी देखिए, English, fine art, commerce, economics, political science, math, Sanskrit, इतने सारे में PGT की वैकेंसी है। आपका इंटरव्यू होगा 26 जून 2023 को। समय यहाँ पे दे दिया गया, अलग अलग विषय का आप समय देख लें, हो सके तो इसे स्क्रीनशॉट ले लें। हालांकि मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक दे दूंगा, ये पूरा विज्ञापन आप खुद भी डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं। ये टाइमिंग है सबका, सब सब्जेक्ट वाइज, जैसे इंग्लिश का 9:30 टू 10:30 है, फाइन आर्ट्स का 11 टू 12 है, है ना। इसके बाद कॉमर्स का 2:30 टू 3:30 है। और यहाँ पर देखें कि आपका जो सैलरी मिलेगी कितना, 27,500 मिलेगी PGT के लिए। इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं TGT के लिए। देखिए यहाँ TGT की वैकेंसी है, यहाँ पर हालांकि एक ही सब्जेक्ट दिख रही है, एक ही सब्जेक्ट है संस्कृत, है ना, संस्कृत। और इसका भी इंटरव्यू का 26 जून है और समय 4 से 5 बजे है। यहाँ 26,500 आपकी सैलरी बनेगी। लेकिन और भी बहुत सारे वैकेंसी है, TGT की और भी वैकेंसी है, नीचे मैं आपको दिखाऊंगा। अभी देखिए मैं दिखाने वोकेशनल टीचर, ये भी टीचर के लिए है। ब्यूटी एंड वेलनेस इसके लिए तीन जुलाई का डेट रखा गया है। आपकी सैलरी जो है पच्चीस हज़ार मिलेगी। प्राइमरी टीचर के लिए इंटरव्यू कोई सब्जेक्ट यहाँ पे नहीं रहता प्राइमरी टीचर में। Ten thirty to eleven thirty interview है, इक्कीस हज़ार दो सौ पचास है प्राइमरी टीचर के लिए। प्री प्राइमरी टीचर के लिए वैकेंसी है ना, प्री प्राइमरी के लिए वैकेंसी है। प्री प्राइमरी के लिए भी सैलरी जो है इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रहेगी। इसी पर लैब असिस्टेंट है, कंप्यूटर असिस्टेंट है। अब देखिए फिर TGT के लिए यहाँ भी वैकेंसी आपको मिल गई। TGT के लिए देखें यहाँ से यहाँ तक देखें, English, Hindi, science, home science, math, Urdu. और इसका इंटरव्यू का डेट है छः जुलाई दो हज़ार तेईस। इंटरव्यू का समय को आप यहाँ से देखें और सैलरी आपकी छब्बीस हज़ार पाँच सौ है, छब्बीस हज़ार दो सौ पचास है। तो यहाँ पे लिखा पदों की संख्या घटाया बढ़ाया सकता है, बिल्कुल उनको बढ़ाने का अधिकार होता है। ये लिखने का क्राइटेरिया होता है। अब देखिए अलग अलग पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है यहाँ पे दी गई है। हम लोग बेसिकली PGT और TGT पे ध्यान देंगे कि उसके लिए क्या योग्यता है। तो आप सभी अवगत ही होंगे PGT TGT के लिए जो विशेष योग्यता होती है। सबसे पहले देखिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन फॉर PGT है ना, फाइन आर्ट्स के लिए। इसके बाद इसके पहले कौन सा सब्जेक्ट है, इंग्लिश, कॉमर्स, इकोनॉमिक्स, पहले इसको देख लेते हैं। Two year integrated post graduate MSc course of regional institute of education of NCERT in the concern subject, और ये अगर नहीं है तो और masters degree from a recognised university with at least fifty percent marks in concern subject and in aggregate. B Ed चाहिए, बी एड और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन। तीसरा है proficiency in teaching in Hindi and English, यानी बोथ हिंदी एंड इंग्लिश में आपको पढ़ाने का आ, कह सकते हैं कि एक्सपीरियंस होना चाहिए, आप पढ़ा पाएँ, आप में उतनी योग्यता होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में। ऐसा नहीं कि सिर्फ इंग्लिश में या सिर्फ हिंदी में, दोनों में आपके योग्यता होनी चाहिए, दोनों मीडियम में। यहाँ पर आप अगर इंटीग्रेटेड कोर्स को देख के घबराएं नहीं, क्योंकि इंटीग्रेटेड कोर्स को अभी लॉन्च किया गया है, बहुत कम ही लोग इस कैटेगरी से आएंगे, अधिकतर लोग इसी कैटेगरी से आएंगे, क्योंकि पुराने जितने भी सबने इसी के अनुसार पीजी करके रखी है। यहाँ पे देखिए डिजायरेबल में कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, not more than forty year, maximum age forty year रखा गया है। Mode of selection walk in interview only, duration thirty April two thousand twenty four, यहाँ ड्यूरेशन भी डाल दी गई है कि आपका आपको सेवा समाप्त कर दी जाएगी। इसी प्रकार PGT फाइन आर्ट्स के लिए यहाँ पे दिया गया है। फिर TGT टीचर के लिए क्या योग्यता रहेगी, यहाँ पे देखिए TGT टीचर के लिए योग्यता है कि four year integrated degree course, हालांकि इसमें मिलना बहुत मुश्किल है। ये वाला आप देखें, bachelor degree with at least fifty percent marks in the concern subject, यानी आपका ग्रेजुएशन जो पुराना वाला है वो ग्रेजुएशन होना चाहिए। मान लीजिएगा साइंस के बनना चाहते हैं आप टी हाई स्कूल टीचर या कह सकते TGT टीचर, तो बॉटनी, जूलॉजी और केमिस्ट्री में आपका होना चाहिए ग्रेजुएशन। अगर आप मैथ में बनना चाहते हैं, बैचलर डिग्री इन मैथ आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा दो विषय, इसमें से कोई भी, जैसे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, कंप्यूटर साइंस है, इसमें से कोई भी दो विषय आपका होना चाहिए ग्रेजुएशन में। इसके बाद यहाँ कह रहा है pass in the central teacher eligibility, यहाँ सी टेट आपका होना चाहिए। इसके अलावा टीचिंग में जो आपका स्किल्स है उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम से आप पढ़ा सकें। डिजायर लेवल यहाँ भी आपको कंप्यूटर का नॉलेज चाहिए। मैक्सिमम एज थर्टी फाइव दिया गया, वॉक इन इंटरव्यू और ड्यूरेशन यहाँ पे तीस चार चौबीस दी गई है। देखिए एक एक चीज़ों के बारे में हम लोग अगर बात करेंगे, एक एक चीज़ के क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, क्या योग्यता रहेगी, बहुत सारे पद हैं तो काफ़ी विलम्ब हो जाएगा साथियों। हालांकि मैं ये, ये पूरा जो पीडीएफ आपको दिखा रहा हूँ इसका पूरा लिंक आपको डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके क्लिक करके डाउनलोड करके पूरा अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसके साथ ही मैं ये भी बताऊंगा कि आपको कैसे अप्लाई करना। अप्लाई साथियों ऐसे करना है, आपको एक फॉर्म भरना है और उस फॉर्म को अच्छे से भर के और सभी जो आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसे उसके साथ लगाना है, सेल्फ अटेस्टेड करना है और उसको अपने साथ लेके इंटरव्यू में पहुंच जाना है। कोई एग्ज़ाम आपको नहीं लिया जाएगा। हालांकि जितने चीज़ों का आप जिरॉक्स लगाएंगे उसका ओरिजिनल भी साथ में लेके जाना है ताकि ज़रूरत पड़ने पर आपसे मांगा जाए। जनरल कंडीशन में यहाँ देख लीजिए, है ना, जनरल कंडीशन में यहाँ दिया गया है, इसको पढ़ लेता हूँ एक बार। The interested candidate who fulfil the above conditions may apply through walk in interview, यानी आपको अप्लाई कोई पोस्ट कुरियर से नहीं करना है, ना ही ऑनलाइन करना है, आपको सीधे डॉक्यूमेंट लेकर प्लेस पे पहुंच जाना है। सेपरेट एप्लीकेशन में भी फील्ड, अगर ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं सेपरेट एप्लीकेशन दीजिए अलग अलग, है ना। इसके बाद candidate has to produce original certificate, है ना, आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट कब भी इंटरव्यू के सामने प्रस्तुत करना। अगर आप जॉब में हैं तो आपको एनओसी भी चाहिए। इसके अलावा आप अगर एससी एसटी या किसी भी ओबीसी या किसी भी कैटेगरी से हैं तो आपको उससे संबंधित कागजात देना होगा। इसके अलावा यहाँ कह रहा है, इसके अलावे अगर आगे बढ़ें तो हाँ, यहाँ पे देखिए मुख्य बात है कि number of post can be increase और डिक्रीज। नंबर ऑफ पोस्ट को बढ़ाया जा सकता है, घटाया जा सकता है, ये इनके निर्भर हैं।
इसके अलावा वैसे जो कि एन में जॉब करते हैं तीन सालों से, उसको अप्लाई नहीं करना है। अब ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे लास्ट में, all eligible candidate are required to bring filled application form along with recent passport size photo. यानी आपको सभी डॉक्यूमेंट लेना है, फिर जो फॉर्म है एप्लीकेशन फॉर्म उसको अच्छे से फुलफिल करना है, दो पासपोर्ट साइज का फ़ोटो ले जाइए, ले जाना है, और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी आपको साथ में रखना है, साथ ही जीरोक्स को भी रखना है, ज़रूरत पड़ने पर इसे दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा S C S T O B C के हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट भी चाहिए। इंटरव्यू जो होगा, इंटरव्यू का प्लेस आप देख लें यहाँ पे, सबसे अच्छी बड़ी बात है कि प्लेस देख लें कहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, टाइमिंग कब है वो तो आप देख, देख ही लिया है। प्रिंसिपल्स ऑफिस, प्रिंसिपल का ऑफिस में regional institute of education Shyamla hills Bhopal four six two double zero two M P Madhya Pradesh. तो ये एड्रेस है, यहीं पर इंटरव्यू होगा साथियों। Thank you very very much for watching this video और connecting the exam fighter number one. आप चाहते हैं कि ये पीडीएफ आपको मिले तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड करके अपने सभी चीज़ों को अच्छे से देख सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूजन तो आप हमें कमेंट करें, कमेंट का जवाब जरूर दूंगा। साथियों पुनः एक रिक्वेस्ट, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और बटन को जरूर क्लिक करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो की सूचना आपको मिल सके। थैंक यू, धन्यवाद।